गुड इवनिंग फ्रेंड्स, हम आपको Covid-19 की वर्तमान परिस्थिति के बारे में बताना चाहेंगे। अगर हम देखें तो हमारे देश में कंटिन्यूड बेसिस पर लास्ट 15 दिनों से एक्टिव केसेस में एक डिक्रीज नोट किया जा रहा है। 3 मई को जहां देश में एक्टिव केसेस 17.13% थे, वह घटते घटते अब 12.1% रह गए हैं। इसी तरह से रिकवरीज में भी एक पॉजिटिव ट्रेंड नोट किया जा रहा है। 3 मई में जैसे 81.7% केसेस रिकवर्ड केसेस की दृष्टि में आते थे, वह अब बढ़ते हुए 86.7% हो चुका है। पिछले 10 दिनों में अगर हम डेटा का आकलन करें तो पाते हैं कि एक्टिव केसेस जो है वो recovered cases are more than the active cases in 9 out of 10 days, जो कि एक बहुत पॉजिटिव ट्रेंड है। आज भी हम देखें तो पाते हैं कि हमारे एक्टिव केसेस 69% के करीब एक्टिव केसेस अभी केवल 8 States में लिमिटेड हैं और 21 States देश में ऐसी हैं जहां पर कि रिकवरी डेली रिपोर्ट होने वाले केसेस से अधिक है। 13 States ऐसी हैं जिन्होंने पिछले 24 घंटे में 10,000 से ज़्यादा रिकवरी भी नोट की गई हैं। इसी तरह से अगर हम डेली केसेस और डेथ को फर्दर एनालाइज करें तो पाते हैं कि जहां 7 मई को देश में 4 लाख से अधिक यानी कि 4,14,000 के करीब डेली न्यू केसेस रिपोर्ट हुए थे, वह पिछले 13 दिनों से घटते हुए तीन लाख बासठ, तीन लाख बासठ से तीन लाख अड़तालीस, तिरालीस, दो लाख इक्यासी हजार और अब पिछले 24 घंटे में 2,76,000 केसेस के करीब देश में नोट किए गए हैं। इसमें से 77% केसेस अधिकतम जो केसेस हैं वह 10 States में पाए जा रहे हैं। 7 States ऐसी हैं जिन्होंने 10,000 से अधिक डेली न्यू केसेस रिपोर्ट की हैं। 9 States ऐसी हैं जिसमें डेली केसेस 5,000 से 10,000 के बीच में आते हैं। 8 States ऐसी हैं जहां 1,000 से 5,000 केसेस रिपोर्ट हुए हैं और 12 स्टेट ऐसी हैं जहां पर कि 1,000 से भी कम केसेस रिपोर्ट किए गए हैं। डेथ का डेटा भी हम लोग आपके सामने रखा है, उसमें भी एक कमी नोट की जा रही है। जरूरी है कि फील्ड पर क्लिनिकल मैनेजमेंट और कंटेनमेंट के एफर्ट्स सुचारू रूप से चलते रहें ताकि हम हर प्रिवेंटेबल डेथ को रोक सकें। आज भी हम देखें तो पाते हैं कि 50% जो हमारी पिछले 24 घंटे की डेथ रिपोर्ट हुई है वह मुख्यतः 5 स्टेट महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, यूपी और दिल्ली States में नोट की गई हैं। एक और विषय हम आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहेंगे, जैसे कि फरवरी के माह में हमने जब केसेस का एक बढ़ोतरी देखी, उस समय से बढ़ाते बढ़ाते हम लोग अपनी टेस्टिंग को भी उसी संख्या में बढ़ाते रहे और अब हमने पिछले अगर एक हफ्ते में देखें तो 1 करोड़ 30 लाख के करीब टेस्ट भी देश में किए गए हैं।
यानी कि टेस्टिंग की गति करीब 2.3 टाइम्स हमने पिछले 12 हफ्तों में बढ़ाई है। इसी के साथ ही एफर्ट्स फील्ड पर कंटेनमेंट पर जो हमारे बने रहे, जो States ने कोऑर्डिनेशन किया, जो जिला लेवल पर कंटेनमेंट एक्टिविटीज़ और स्ट्रिंजेंट रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई, उसके तहत एक स्थायी पर जहां पर हमारी 2% केस पॉजिटिविटी थी, वह बढ़ते बढ़ते 18.4, 20.7, 21.5 और 20.6 जो केस पॉजिटिविटी पहुंची थी, पिछले दो हफ्तों में हमने उसमें भी एक कमी होते हुए देखा है और वीकली बेसिस पर देश में केस पॉजिटिविटी अब घटते घटते 15.2% रह गई है। यहाँ एक विषय मेरे सीनियर कुलीग और डिटेल में हम लोगों को गाइड करेंगे। एक विषय मैं आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूँगा कि अब तक देश में करीब 32 करोड़ से अधिक टेस्ट हो चुके हैं। Highest single ever test done 20 lakh से अधिक पिछले दो दिनों में किए हैं और पिछले 24 घंटों में 20 लाख पचपन हजार टेस्ट देश में हुए हैं। देश की पॉजिटिविटी पिछले 10 दिनों से 20% से कम नोट की जा रही है और लोएस्ट पॉजिटिविटी रेट करीब एक महीने बाद 13.31 देश में कल नोट किया गया। इसी के साथ ही अगर हम एक्टिव केसेस की एनालिसिस करें तो पाते हैं कि देश में 8 States ऐसी हैं जहां पर 1 लाख से अधिक एक्टिव केसेस हैं। यदि आप लोगों को स्मरण होगा कि पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने बताया था कि ऐसी देश में 11 States थी जहां पर 1 लाख से अधिक एक्टिव केसेस थे, वह घटकर अब 8 States रह गई हैं। 9 States ऐसी हैं जहां पर कि 50,000 से 1 लाख के करीब एक्टिव केसेस हैं और 19 States ऐसी हैं जहां पर कि 50,000 से कम संख्या में एक्टिव केसेस पाए जा रहे हैं। मुख्यतः इसमें एक जो हम आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहेंगे, एक मुख्य विषय यह है कि 6 States ऐसी जो कि एक major contributor of active cases देश में थी, which is a implication कि हमारे हेल्थ सिस्टम्स पर कितना स्ट्रेन है, उसमें मुख्यतः कर्नाटका, महाराष्ट्र, केरला, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और गुजरात में केसेस में एक एक्टिव केसेस में कमी नोट की जा रही है। जैसे कि गुजरात ने अपने लोएस्ट केस 11 अप्रैल के बाद कल नोट किए गए। उत्तर प्रदेश में इसी तरीके से 8 अप्रैल के बाद लोएस्ट केसेस कल नोट किए गए और दिल्ली ने 5 अप्रैल के बाद लोएस्ट केसेस कल रिपोर्ट किए। यहाँ अगर आप इसमें ट्रेंड ऑन पिछले 15 दिनों का ट्रेंड भी एनालाइज करें तो पाते हैं कि कर्नाटका में भी अभी डे ऑन डे बेसिस पर केसेस में एक कमी दिखाई जा रही है। महाराष्ट्र में पिछले 12-13 दिनों से केसेस में एक कमी दिख रही थी। केरला में भी अब कमी दिखनी शुरू हुई है, लेकिन तमिलनाडु एक स्टेट ऐसी है जहां पर अभी भी हमें डे ऑन डे बेसिस पर केसेस में ग्रोथ रेट दिखाई दे रही है।
उसके अलावा अगर आप देखें तो पाते हैं कि आंध्र प्रदेश में भी कमी आनी शुरू हुई है, राजस्थान में भी कमी आनी शुरू हुई है, वेस्ट बंगाल और उत्तर प्रदेश में भी डे ऑन डे बेसिस पर एक्टिव केसेस में कमी नोट की जा रही है। हालांकि यह डिस्कशन बहुत ज़रूरी है, यह समझना बहुत ज़रूरी है कि इन्फेक्शियस डिजीज़ के मैनेजमेंट में एक दिन का भी रिलैक्सेशन, एक दिन भी जो हमारा एफर्ट है अगर उसमें हम ढिलाई बरतते हैं तो केसेस फिर से बढ़ सकते हैं। तो ज़रूरी है कि जिन States में कमी आ रही है वह कंटिन्यूड बेसिस पर उस पर एफर्ट करते रहें, जिन स्टेज में कमी नहीं आ रही है वहाँ और एडिशनल एफर्ट्स किए जाएं। अगर हम देश में एक पॉजिटिविटी के एनालिसिस करें तो पाते हैं कि सात States देश में ऐसी हैं जहां पर कि पच्चीस परसेंट से अधिक केस पॉजिटिविटी पाई जा रही है, और इसी तरीके से नौ States ऐसी है जहां पर कि बीस से पच्चीस परसेंट के बीच में केस पॉजिटिविटी पाई जा रही है। बाईस States ऐसी हैं जहां पर पंद्रह परसेंट से अधिक पॉजिटिविटी है, पाँच से पंद्रह परसेंट तेरह States हैं और लेस देन फाइव परसेंट में एक स्टेट पाई जा रही है। पॉजिटिव विषय यहाँ पर जो हम लोग आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहेंगे वह यह है कि छब्बीस States और यूनियन टेरिटरीज ऐसी हैं जहां पर कि पिछले वीक के कंपैरिजन में केस पॉजिटिविटी में डिक्रीज नोट किया जा रहा है। कंट्री की ओवरऑल पॉजिटिविटी में कमी नोट की जा रही है। नौ States आउट ऑफ दस वह स्टेट जहां पर कि हमारे एक्टिव केसेस ज़्यादा आ रहे हैं वहां पर भी वीकली बेसिस पर पॉजिटिविटी में डिक्रीज नोट किया जा रहा है। हरियाणा में जैसे हम आप लोगों को बताना चाहेंगे इकतीस पॉइंट तीन परसेंट से घटकर अब अट्ठारह परसेंट केस पॉजिटिविटी नोट की जा रही है वीकली पॉजिटिविटी। दिल्ली में इसी तरह इक्कीस पॉइंट नौ से टेन पॉइंट टू परसेंट, मध्य प्रदेश में बाईस से बारह पॉइंट चार परसेंट, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, गुजरात में वीकली पॉजिटिविटी पाँच से दस प्रतिशत के बीच में पाई जा रही है। उत्तर प्रदेश और तेलंगाना में पाँच प्रतिशत से कम पाई जा रही है। लेकिन हमारा उसके साथ ही एक कंसर्न का इशू यह भी है कि कुछ States में अभी भी केस पॉजिटिविटी पच्चीस प्रतिशत से जैसे अधिक है, जैसे कि कर्नाटका, केरला, वेस्ट बंगाल, गोवा, पुडुचेरी, जहां पर कि हमें और अत्यधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। इसी तरीके से हमारे नॉर्थ ईस्ट के प्रांत में जितने प्रदेश है वहां पर भी एक increase in case positivity note की जा रही है। एक पॉजिटिव विषय और हम आप लोगों की दृष्टि में यह लाना चाहेंगे कि जहां एक स्थायी पर अट्ठाईस अप्रैल से चार मई वाले सप्ताह में पाँच सौ इकतीस ऐसे जिले थे जहां पर कि प्रति रोज की बेसिस पर सौ से अधिक केसेस रिपोर्ट हो रहे थे, वह घटते घटते अब केवल चार सौ तीस जिले रह गए हैं। जरूरी है कि इन जिलों में भी जो हमारा शुरू से एक अप्रोच रही है इन टर्म्स ऑफ कि कैसे हम स्टेट के साथ, जिला के साथ, हर डिपार्टमेंट के साथ मिलकर और कैसे कम्युनिटी को इन्वॉल्व कर कर कंटेनमेंट पर काम करें, वह उसी तरह से सुचारू रूप से चलाए रखने की आवश्यकता है।
इसी तरीके से अगर हम देखें कि ऐसे कौन से जिले हैं जहां पर कि केस पॉजिटिविटी में एक डिक्रीज, जो इंक्रीज इन केस पॉजिटिविटी जो था, डिक्रीज इन केस पॉजिटिविटी अब नोट किया जा रहा है, तो वह अगर 29 अप्रैल से 5 मई में 210 जिले थे, अब वह बढ़ते बढ़ते 303 जिले पिछले हफ्ते में नोट किए जा रहे हैं। जरूरी है कि कंटेनमेंट एफर्ट्स इन जिलों में और बाकी जिलों में उसी तरीके से चलते रहें ताकि हम further decrease in case positivity को नोट कर सकें। केस पॉजिटिविटी, जैसे हम इससे पहले भी आपको बताते रहे हैं, is an indication of spread of infection. तो अगर हमें इन्फेक्शन को रोकना है, हमें बेस पर काम करना है, हमारे रूट कॉज पर काम करना है, तो जरूरी है कि हम इन्फेक्शन को फैलने से रोकें ताकि हम उसके बावजूद भी अगर कोई केस पॉजिटिव आए तो हम उसको मॉनिटर कर सकें। डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन क्लियरली इंडिकेट करती है कि 5% से अधिक case positivity should be a cause of concern, जिसके तहत हमने जिलों से, स्टेट से रिक्वेस्ट की है कि वह कंटिन्यूड बेसिस पर जहां पर भी अधिक केस पॉजिटिविटी उस पर कार्य करें। इसी तरीके से हम देखें कि कुछ ऐसी States हैं, 10 स्टेट ऐसी हैं जहां पर कि देश में अभी केसेस में भी कमी, साथ ही पॉजिटिविटी में भी कमी नोट की जा रही है, जो कि एक हमारे लिए हर्ष का विषय है, जिसमें मुख्यतः महाराष्ट्र, राजस्थान, खासकर उत्तर प्रदेश। जैसे आप देखें कि 4 हफ्ते पहले 16.8% केस पॉजिटिविटी घटते घटते अब 4.8% रह गई है। उसी तरीके से हरियाणा, जहां हम एक कंसर्न आपको हाईलाइट करना चाहेंगे, एक स्थायी पर 39.2% से 18% केस पॉजिटिविटी डिक्रीज हुई है, लेकिन केसेस में अभी उस स्तर से कमी आने की आवश्यकता है, यानी कि कंटेनमेंट पर बल हमारा बना रहे। इसी तरह गुजरात में केसेस में और पॉजिटिविटी में एक कमी नोट की जा रही है। छत्तीसगढ़ में हम देखें तो 32.8% से घटते घटते वह 9.5% रह गई है और उसी स्थायी से केसेस में भी हम एक डिक्रीज नोट कर रहे हैं। ये एफर्ट कंटिन्यूड बेसिस पर बनाए रखने की आवश्यकता है। इसी तरीके से बिहार में डिक्रीज इन केस पॉजिटिविटी cases, Madhya Pradesh में भी अगर हम देखें 33% से घटते घटते केस पॉजिटिविटी अब 12.4% रह गई है। दिल्ली में इसी स्थायी से 35.2% से घटकर 10.2% और दूसरे स्थायी पर केसेस में भी एक कमी नोट की जा रही है। ये कंटिन्यूड एफर्ट्स हैं। एक दिन का भी रिलैक्सेशन, एक दिन की भी ढिलाई, हम उस लेवल पर पहुंच जाएंगे कि फिर से हम एक केसेस में इंक्रीज नोट कर सकते हैं, पॉजिटिविटी में इंक्रीज नोट कर सकते हैं। इसलिए जरूरी है कि these signal should be taken as an indication कि हमारे एफर्ट्स सही डायरेक्शन में हैं और उनको और अच्छे तरीके से किया जाए। कॉज ऑफ कंसर्न ऐसा भी है कि कुछ States में केसेस में भी बढ़ोतरी नोट की जा रही है और केस पॉजिटिविटी में पिछले 3 हफ्तों से इंक्रीज नोट किया जा रहा है। ऐसी 7 स्टेट हम आप लोगों के सामने दिखाना चाहेंगे, मुख्यतः तमिलनाडु, जिसमें 16% से बढ़ते बढ़ते केस पॉजिटिविटी 24% के करीब हो गई है और साथ ही एक रेगुलर बेसिस पर केसेस में इंक्रीज नोट किया जा रहा है, यानी कि यहाँ पर कंटेनमेंट को और सुदृढ़ तरीके से चलाने की आवश्यकता है।
इसी तरह से नॉर्थ ईस्ट की हमारी जितनी States हैं, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर, नागालैंड, सिक्किम और मिजोरम, वहां पर भी हम देखें तो पाते हैं कि एक स्थायी पर केस इन्फेक्शन स्प्रेड ज़्यादा दिखाई देता है, दूसरे स्थायी पर केसेस भी बढ़ते दिख रहे हैं, तो वहां पर भी स्ट्रिंजेंट कंटेनमेंट मेजर्स की उतनी ही आवश्यकता है। अगर हम देखें कि ऐसे कौन से स्टेट वाइज कितने ऐसे जिले हैं जहां पर कि केसेस में डिक्रीज पिछले दो हफ्तों से नोट किया जा रहा है, तो हम देखें तो पाते हैं कि जैसे बिहार में 38 में से 21 जिलों में पिछले दो हफ्तों से केस में डिक्रीज नोट किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ में 13 आउट ऑफ 28 जिलों में केस डिक्रीज नोट किया जा रहा है। कई States ऐसी है जहां पर यह डिक्रीज नोट किया जा रहा है जो हमने आपके सामने रखा है। इसमें मुख्यतः जरूरी है कि कई ऐसी States हैं जहां पर नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट ज़्यादा है, लेकिन डिक्रीज इन केसेस अभी भी कुछ लिमिटेड जिलों में नोट किया जा रहा है। Consistent efforts in infectious disease management is very critical. इसलिए जरूरी है कि सारे जिलों में उसी स्थायी से प्रयत्न किए जाएं ताकि हम हर जिले में एक केस में डिक्रीज को नोट कर सकें। इसी के साथ ही ऐसे भी कुछ जिले हैं जहां पर कि डिक्रीज इन केसेस तो हो रहे हैं, लेकिन केस पॉजिटिविटी में पिछले तीन हफ्तों से हम एक बढ़ोतरी नोट कर रहे हैं। मैं आप लोगों की दृष्टि में लाना चाहूंगा, देश में ऐसे 89 Districts हैं जहां पर कि decreasing trend in cases note किया जा रहा है, जहां एक अधिक केस आते हैं, और 123 ऐसे जिले हैं जहां पर डिक्रीजिंग ट्रेंड इन पॉजिटिविटी भी नोट किया जा रहा है, जिसमें से कुछ जिले जिसमें कि केसेस और पॉजिटिविटी दोनों ही कम होती दिखाई दे रही हैं, हम आपकी दृष्टि में ला रहे हैं। जैसे इसमें मुख्यतः देखें तो हम देखते हैं कि पुणे में 29% केस पॉजिटिविटी घटते घटते अब 17.6% रह गई है और उसी के साथ ही केसेस में डिक्रीज आ रहा है। सिमिलरली थाने में अगर देखें तो 22 से घटते घटते 9.4% केस पॉजिटिविटी है और साथ ही केसेस में 32,000 से घटते घटते केसेस वीकली बेसिस पर 12,000 रह गए हैं। नागपुर, इंदौर, इसी तरह से हम देख रहे हैं कि जरूरी है कि ये एफर्ट्स कंटिन्यूड बेसिस पर बने रहें। कॉज ऑफ कंसर्न फिर भी हमारे सामने एग्जिस्ट करता है। ओवरऑल अगर हम देश को एक सेग्रीगेटेड वे में देखें तो कुछ पर्टिकुलर जोन्स में हम पाते हैं कि अभी भी केसेस में भी इंक्रीज और पॉजिटिविटी में भी इंक्रीज पिछले तीन हफ्तों में नोट किया जा रहा है, जिसमें एक सौ चौरानवे ऐसे जिले हैं देश में जहां पर एक तो केसेस में मार्जिनल इंक्रीज नोट किया जा रहा है, कुछ में ज़्यादा भी नोट किया जा रहा है, और 121 ऐसे जिले हैं जहां पर इंक्रीज इन पॉजिटिविटी दो मार्जिनल और हाइयर इज गेटिंग नोटेड, जिसमें मुख्यतः हम आप लोगों के सामने दिखाना चाहेंगे जैसे मल्लापुरम, ईस्ट गोदावरी, कोयम्बटूर, कोल्लम, अनंतपुर, चेंगलपट्टू, बेलागावी और तिरुचिरापल्ली। इसमें मुख्यतः अगर हम देखें तो कुछ ऐसे जिले हैं जहां पर sharp rise in cases as well as sharp rise in positivity भी नोट किया जा रहा है। उदाहरण के तौर पर कोयम्बटूर जिला देखें तो 11.5% केस पॉजिटिविटी बढ़ते बढ़ते अब 39.9% नोट की जा रही है और साथ ही उसी स्पीड से वहाँ केसेस की एक बढ़त भी दिख रही है। तो जरूरी है कि वहाँ पर जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस हैं, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लेवल पर intensive action in terms of local containment किया जाए।